HealthySite में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और अच्छे से अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो आज हम कुछ हेल्दी ब्रेकफास्ट बनाते हैं। आज हम ब्रेकफास्ट में बनाएंगे गोभी पराठा। gobi paratha कई प्रकार से बनाया जाता है, लेकिन जैसे आज हम बनाएंगे, अगर आप उसी प्रकार बनाएंगे तो खाने में थोड़ा सा स्वाद का चेंज हो जाएगा, क्योंकि मोस्टली सदस्य जब gobi ka paratha बनाते हैं तो वो जो है मतलब ग्रेट करने के बाद वो कच्ची गोभी का बनाते हैं। लेकिन आज हम पूरा एक अच्छा स्वादिष्ट मसाला बनाएंगे और उसका हम gobi ka paratha बनाएंगे। तो gobi ka paratha बनाने के लिए हमें सामग्री चाहिए। ये हमारे पास गोभी है, हमने इसको अच्छे से धो लिया है। अभी अच्छे से धोएं इसको नमक के पानी में, फिर चाहे तो आप इसको पूरे ऐसे ही बॉईल भी कर सकते हैं, लेकिन हमने इसको नमक के पानी में आधे घंटे तक भिगो के रखा था और अब ये पूरा क्लीन है। और ये हमारे पास अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट है, चाहे तो आप इसको ग्रेट कर कर भी डाल सकते हैं। और ये छोटा छोटा कटा हुआ प्याज है। और ये हमारे पास उबले हुए आलू हमने मैश कर लिए हैं, यानी उबाल दिया है हमने आलू को और छील दिया और फिर अच्छे से मैश कर लिया है। तो हमें सबसे पहले गोभी को कद्दूकस करना है, यानी ग्रेट करना है। गोभी को कद्दूकस करने के लिए हमने ये कद्दूकस ले लिया है। तो इसका जो है गोभी का हमने ये जड़ नहीं काटा है, क्योंकि जब हम कद्दूकस करेंगे तो जड़ से हम आसानी से पकड़ सकते हैं। एक साइड हम पकड़ लेंगे और उसको कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस आप कितना भी पतला कर सकते हैं और कितना भी मोटा कर सकते हैं। जैसे आप देख रहे हैं ना, ये इस प्रकार का हमें ये कद्दूकस करना है। तो पूरे को कर लेते हैं हम। ये पूरा कद्दूकस कर लिया है हमने। अभी हम इसका मसाला बनाएंगे। देख लीजिए, इस प्रकार इसको कद्दूकस करना है, बिल्कुल बारीक बारीक। चाहे तो आप इससे भी बारीक कर सकते हैं, लेकिन मुंह में इसका फ्लेवर थोड़ा आना चाहिए। अभी इसमें हम तड़का लगाते हैं। अभी हमने एक पैन गरम कर लिया है तड़का लगाने के लिए, यानी जो हम गोभी पराठा की एक जो स्टफिंग बनाएंगे ना, जो भरेंगे हम पराठे में, उसके लिए सबसे पहले हम ऑलिव ऑयल डालेंगे। आप चाहे तो कोई भी यहाँ पे तेल, घी कुछ भी यूज कर सकते हैं जो आपको पसंद है। और इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे धनिया सीड्स, जो ये साबुत धनिया सीड्स होते हैं ना, वो हम डालेंगे। थोड़ा सा हम डालेंगे जीरा सीड्स और थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें हींग, एक पिंच हींग डाल लें। इसको थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे। अभी जो हमारे पास गोभी कद्दूकस की हुई है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। गैस धीमी रखेंगे।
बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं ये। अभी हम इसको थोड़ा सा भूनेंगे, थोड़ा सा यानी जब तक इसका पानी ना मर जाए। जो इसमें पानी होता है ना गोभी में, वो पूरा ड्राई हो जाना चाहिए। तो इसका पानी ड्राई होने तक हम इसको भून लेते हैं। अभी गोभी भुन चुकी है अच्छे से, यानी जो इसमें थोड़ा होता होता ना कि जैसे पानी पानी सा होता है वो सूख चुका है इसमें। तो जो अभी सूखे मसाले डालने हैं वो हम इसमें डाल देते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। हल्दी यहाँ पे ऑप्शनल है, आपको चाहिए तो डालें, नहीं तो नहीं डालें। और इसमें हम थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे। अजवाइन भी यहाँ पे ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं चाहिए तो ना डालें। फिर थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे, क्योंकि हम हरी मिर्च भी यहाँ पे डाल रहे हैं, हरी मिर्च का पेस्ट, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें लाल मिर्च डालना है। तो हम यहाँ पे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च डाल देंगे। और अभी हम जो हमारे पास हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट है वो भी हम डाल देंगे। वो आप अपने अकॉर्डिंग डाल लें, ज़्यादा या कम, जितना आपको पसंद है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें नमक भी डाल देंगे। नमक स्वाद अनुसार डालें, क्योंकि जब हम इसका आटा बनाएंगे ना तो उसमें भी हमें नमक डालना है। तो इसमें हम नमक डाल देते हैं। बस ध्यान रखें स्वाद अनुसार ही नमक डालें। और इसमें जो हमारे पास अभी उबले हुए आलू हैं वो भी हम ऐड कर देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है आलू डालकर इसमें। अभी हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। चाहे तो आप यहाँ पे गरम मसाला भी डाल सकते हैं या मिक्स मसाला भी डाल सकते हैं। तो हमने एक चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है। अगर आपके पास अनारदाना नहीं है तो आप ड्राई अमचूर भी डाल सकते हैं, जो मैंगो ड्राई अमचूर आता है। अनारदाना अपने अकॉर्डिंग डालें, किसी को ज़्यादा पसंद आता है और किसी को कम पसंद आता है, तो आप उसी के अकॉर्डिंग डाल लें। और अभी हम लास्ट में इसमें प्याज डालेंगे और प्याज को डालकर हमें ज़्यादा भूनना नहीं है। प्याज डालकर इसको मिक्स कर देंगे। अभी ये मसाला बनकर तैयार है। हम गैस बंद कर देते हैं। इस मसाले को हम दस मिनट के लिए ठंडा करेंगे ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। अगर हम गरम मसाले के परोठे बनाते हैं तो क्या होता है, उसमें वो पानी छोड़ता है और परोठा जो है बेलते समय चिपकता है। तो इसके लिए हम इसको पहले ठंडा कर लेंगे अच्छे से। मसाला ठंडा करने के लिए हम एक बाउल में इसको निकाल देते हैं ताकि ये पूरा अच्छे से ठंडा हो जाए। ये ठंडा हो जाएगा तो हम आटा बनाकर तैयार कर लेते हैं। तब तक जब तक हमारा मसाला ठंडा होगा तब तक आटा बनाकर हम तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमें नरम आटा बनाना होता है, यानी ज़्यादा ढीला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। तो इसमें हम नमक डालेंगे थोड़ा सा। नमक ध्यान से डालें क्योंकि हमारा मसाले में भी नमक है। और थोड़ा सा हम ऑलिव ऑयल डालेंगे।
जैसे हमने आपको बताया, घी या फिर रिफाइंड भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने इसमें नमक और जो ऑलिव ऑयल डाला था वो अच्छे से मिक्स हो चुका है। और इसमें थोड़ा थोड़ा हम पानी डालेंगे और इसको गूंदेंगे। पानी हमें थोड़ा थोड़ा डालना है। इसको अच्छा आटा, नरम आटा एक बनाकर हम तैयार करेंगे। गूंद लेते हैं अच्छे से आटे को। हम थोड़ा थोड़ा पानी लगाकर इसको नरम बनाएंगे, यानी एक जो होता है ना स्मूथ आटा, तो स्मूथ आटा बनाएंगे। इसको मसलते रहेंगे तब तक। इसको गूंदने में हमें ये एक बाउल पानी था, उसमें से इतना बच चुका है। बहुत कम पानी लगता है जब हम एक नरम और टाइट आटा बनाते हैं ना, तो बहुत कम पानी लगता है इसमें। इसको हम इसी प्रकार मसलते रहेंगे। अभी आटा बनकर तैयार है। हम थोड़ा सा इसको चिकना कर देंगे। हाथ पे थोड़ा ऑलिव ऑयल लेंगे और हाथ को चिकना करेंगे और इस पे हम लगा देंगे। और इसको हम पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे। पाँच मिनट के लिए हमने आटा ढककर रख दिया ताकि अच्छा ये अंदर से सॉफ्ट हो जाए और तब तक मसाला भी ठंडा हो जाएगा। अभी ये जो हमें पराठे में स्टफिंग भरनी है ये भी ठंडी हो चुकी है अच्छे से, और आटे को भी हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं। इसे मैंने मसाले को दस मिनट हो चुके हैं, ये पूरा ठंडा हो चुका है और आटे को भी पाँच मिनट हो चुके हैं। तो इस प्रकार थोड़ा सा हो जाता है जब हम ढककर रखते हैं ना, इसको हम थोड़ा सा और मसल लेते हैं। हमने पूरा चिकना कर लिया है। अभी हम इसके पेड़े बनाएंगे। हम एक लोई लेंगे, मतलब एक जो आटे की हम रोटी बनाते हैं ना, नॉर्मल जो चपाती बनाते हैं, उसे थोड़ा सा आटा हमें ज़्यादा लेना होता है पराठे के लिए, क्योंकि उसके अंदर हमें स्टफिंग भरनी है। इस प्रकार हम इसका पेड़े बना लेते हैं। मतलब एक एक पेड़ा बनाएंगे क्योंकि पेड़े फिर सूख जाते हैं और उसको हम बेलना स्टार्ट करते हैं। इसको साइड से रखते हैं, एक एक पेड़ा बनाते जाएंगे और बेलते जाएंगे। थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करते हैं इसके ऊपर और हम बेल लेंगे। ज़्यादा आटा हम डस्ट नहीं करेंगे क्योंकि फिर पराठे में थोड़ा सा मतलब टेस्ट का थोड़ा चेंज हो जाता है। कई सदस्य इसको जो है दो लोई के भी बनाते हैं, यानी एक लोई पहले बना दी फिर दूसरा बीच में स्टफिंग भर दी। और लेकिन इसको अगर हम एक ही लोई में बनाएंगे, मतलब एक ही उसमें बनाएंगे, एक ही परत आएगी इसकी, तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। इस प्रकार की हम एक परत बना लेंगे। तो हमारे पास ये स्टफिंग है बनी हुई, तो हम इसमें वो भरेंगे। जितना चाहे आप इसमें मसाला भर सकते हैं। जैसे कई सदस्यों को कम मसाला मतलब अच्छा लगता है या फिर कई सदस्यों को ज़्यादा मसाला अच्छा लगता है। अभी हम इसको क्या करेंगे, बंद करेंगे। तो मसाला आप अपने अकॉर्डिंग डालें। इस प्रकार इसको चारों तरफ से पूरा बंद कर लेंगे।
ये फिर से पेड़ा बन चुका है। अभी हम इसको सूखा आटा लगाकर थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और फिर से इसको बेलेंगे। थोड़ा सा हम इसको हाथ से प्रेस करेंगे क्योंकि जो हमने मसाला इसमें भरा है उससे थोड़ा सा हवा आ जाती है हमारे पेड़े में अंदर, तो इसको थोड़ा थोड़ा इस प्रकार कर लेंगे। हाथ की मदद से इसको स्प्रेड करेंगे क्योंकि जो हवा इसमें गई होगी वो निकल जाएगी साइड से और ये फिर चिपकेगा भी नहीं। अभी फिर से हम थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे। फिर से हम इस पे थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे, थोड़ा थोड़ा ही करना, ज़्यादा नहीं करना है। और हम इसको रखेंगे और बेलन की मदद से इसको बेल लेंगे। हल्के हाथ से बेलेंगे, ज़्यादा प्रेशर ना दें क्योंकि फिर क्या होगा, चकले पे परोठा चिपकने का रहेगा क्योंकि चिपक जाता है। मोस्टली सदस्यों की शिकायत क्या आती है कि परोठा बनाते समय एक ही लोई में जब हम परोठा बनाते हैं तो पराठा चिपक जाता है, उधर चकले से चिपकता है और उधर बेलन से चिपकता है। अगर आप इस प्रकार बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, एकदम बहुत अच्छा क्रिस्पी पराठा बनकर तैयार होगा। अभी हमने पराठा बेल लिया है, अभी हम इसको तवे पे सेकने के लिए डाल देते हैं। चकले से परोठा उठाएंगे, बड़ी आसानी से उठ जाता है क्योंकि ये चिपकता नहीं है। और हम पैन में डाल देंगे। आप इसको तवे पे या फिर इस प्रकार के पैन में किसी में भी बना सकते हैं, बड़ी आसानी से ये बन जाता है। हम एक साइड इसको सिकने देते हैं पहले, फिर हम इसके ऊपर ऑलिव ऑयल लगाएंगे। जब तक वो पराठा एक साइड से सिक रहा है, हम दूसरा पेड़ा लेंगे, दूसरे पेड़ा बनाएंगे और उसी प्रकार उसका पेड़ा बना लेंगे। थोड़ा सा आटे में इसको हम, ये ड्राई आटा जो हमारे पास, ड्राई आटा लगाकर हम इसको फिर से बेल लेंगे। और जैसे हमने उस पराठे में स्टफिंग भरी है उसी प्रकार हम इसमें भरेंगे। जैसे हमने आपको बताया, स्टफिंग अपने अकॉर्डिंग आप इसमें भर सकते हैं। और ऐसे ही हम उसको बंद करेंगे चारों तरफ से। फिर से पेड़ा बन चुका है, ये आटा डस्ट कर लेते हैं। ये पराठा एक साइड से सिक कर तैयार है, हम दूसरी साइड से इसको पलटेंगे और इस पे हम अभी ऑलिव ऑयल थोड़ा लगा देंगे। अगर आपको देसी घी पसंद है तो इस पे देसी घी लगाएं और तब खाएं, देसी घी का और भी स्वादिष्ट लगेगा। लेकिन जो सदस्य डाइटिंग एंड ऑल ये सब करते हैं तो वो ऑलिव ऑयल का मोस्टली इस्तेमाल करते हैं, लेकिन घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जैसे जो देसी घी होता है ना डाइटिंग वाला, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं हम इस पे। अभी दूसरी साइड से भी इसको सीखने देंगे थोड़ा सा, फिर से हम इसको पलट देंगे दूसरी साइड से और इधर भी हम थोड़ा ऑलिव ऑयल लगा लेंगे।
इसको धीमी आंच पे अच्छे से अंदर से पकने देंगे। पहले से ही पका हुआ है अच्छे से, लेकिन ऊपर की जो परत है ये आटे की, ये भी अच्छे से पकनी चाहिए क्योंकि ये परोठा क्रिस्पी ही अच्छा लगता है। अभी ये बनकर तैयार है, हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए कितना क्रिस्पी परोठा बनकर तैयार है, इसको प्लेट में निकाल लेंगे। हमने पहला जो परोठा बनाया था इस प्रकार स्टफिंग करने के बाद हमने हाथ से स्प्रेड किया था, लेकिन अगर आपको कॉन्फिडेंस है कि आप बेलन की मदद से कर सकते हैं डायरेक्ट, तो बेलन की मदद से करें, क्योंकि यहाँ पे जैसे मैं बेलन की मदद से कर रही हूँ डायरेक्ट, हाथ की मदद से यहाँ पे नहीं कर रही हूँ मैं अभी, जैसे पहले मैंने हाथ की मदद से किया है। थोड़ा सा आटा डस्ट कर लेंगे फिर से ऊपर से और इसकी हम साइड चेंज कर देंगे और इधर से भी थोड़ा आटा डस्ट करेंगे और हम हम इसको बड़े प्यार से बेलेंगे। फिर से हम इसको पलट देंगे। अगर थोड़ा सा भी अंदर से मसाला दिख रहा है पराठे में तो आप टेंशन ना लें उस चीज की, उसको ऐसे ही ड्राई आटा लगाकर थोड़ा थोड़ा डस्ट करके और बेल लें। पराठा बनकर तैयार है। इसको भी हम तवे पे सेकते हैं। अभी ऑलरेडी गर्म है, हम इसमें डाल देते हैं। इसको एक साइड से सीखने देते हैं अच्छे से, पहले इसे सीख कर तैयार है तो हम दूसरी साइड से पलट देते हैं और इस पर थोड़ा ऑलिव ऑयल लगा देते हैं। अगर आप ऐसे ही ड्राई खाना चाहते हैं तो ड्राई भी खा सकते हैं। इसको स्प्रेड कर देंगे अच्छे से, जितना आपको चाहिए उतना आप ऑलिव ऑयल या फिर तेल, रिफाइंड घी इस्तेमाल कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। एक, एक, एक साइड से लगकर तैयार है, साइड से पूरा लगा दिया है हमने, अभी दूसरी साइड से लगाते हैं। इस पे भी हम थोड़ा ऑलिव ऑयल लगाएंगे और इसको स्प्रेड कर देंगे। अच्छे से सेकेंगे इसको, एक साइड से सिक जाए दूसरी साइड से फिर सेक लेते हैं। थोड़ा सा प्रेस कर देते हैं इसको ताकि अच्छे से ये सिक जाए। देखिए कितना अच्छा ये सिक कर तैयार है। इसी प्रकार दूसरी साइड से सेक लेते हैं इसको। हमें तवे या पैन की हीट से ही पता चल जाता है कि परोठा सिक कर तैयार है। फिर भी अगर नहीं पता चल रहा तो इस प्रकार इसको चेक कर लें, नीचे से सिका है या नहीं। देख लीजिए ये सिक कर तैयार है। थोड़ा और क्रिस्पी कर लेते हैं इसको।
अभी ये सिक चुका है, इसको भी प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी प्रकार हम सारे परोठे बनाकर तैयार करते हैं। सभी परोठे हमने बना लिए हैं और हमने यहाँ पे खाने के लिए सर्व किया है दही के साथ और मक्खन के साथ। हमने यहाँ पे येलो मक्खन का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो व्हाइट मक्खन के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर बूंदी के रायते के साथ भी सर्व कर सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे, या फिर आप ऐसे भी खा सकते हैं। कई सदस्य ग्रीन चटनी और जो है रेड चटनी के साथ खाते हैं, तो यहाँ पे हमने सिर्फ दही के साथ और येलो मक्खन के साथ सर्व किया है। आप इस प्रकार बनाएं और अपने अनुभव HealthySite में शेयर करें। आज हम आपसे यहीं विदा लेते हैं। नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ आपसे जल्दी ही मुलाकात होगी। धन्यवाद।